दोस्तों मेरे एक साइड में है Realme UI 5.0 install एक डिवाइस है और एक साइड है Realme UI 4.0 update एक डिवाइस। तो आज हम इस वीडियो में Realme UI 5.0 और Realme UI 4.0 दोनों UI version के अंदर आपको क्या कुछ डिफरेंस देखने को मिलेगा आज हम इस वीडियो में आपको बताऊंगा। दोस्तों आपको शायद पता ही होगा Realme UI 4.0 और Realme UI 5.0 इन दोनों के अंदर आपको उतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी आपको कुछ कुछ new features आया है Realme UI 5.0 के अंदर। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखते रहिए। अगर आपके पास एक Realme या फिर Oppo या फिर एक OnePlus device है तो आपके लिए इस वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो यार चलते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो के तरफ। दोस्तों आप फिलहाल पे देख लीजिए मेरा जो लेफ्ट हैंड साइड है ये है Realme 12 Pro Plus device और इसमें आपको पता ही होगा out of the box Realme UI 5.0 Android 14 का स्टेबल वर्जन के साथ आया है। तो वो भी यहाँ पे देख लेते हैं कौन सा वर्जन है। देख लीजिए Realme UI 5.0, थोड़ा सा गाइस यहाँ पे जूमिंग का इशू है। देख लीजिए Realme UI 5.0, नीचे में आप देख सकते हो Android 14 और मेरा जो लेफ्ट हैंड साइड है ये है Realme GT Master Edition और आपको शायद पता ही होगा Realme GT Master Edition आपको Realme UI 4.0 officially version देखने को मिलता है और नीचे में आप देख सकते हो एंड्रॉइड वर्जन Android 13 है, यहाँ पे आप देख लीजिए। तो आज हम इस वीडियो में आपको दोनों डिवाइस के अंदर क्या कुछ डिफरेंस देखने को मिलेगा वो आपको बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले चलते हैं लॉक स्क्रीन के तरफ। आप फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए दोनों डिवाइस का जो लॉक, यहाँ पे आपको बहुत ही ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा। Realme UI 5.0 में आपको थोड़ा सा बोल्ड किया जा रहा है और जो नंबर है यहाँ पे आपको थोड़ा सा अलग देखने को मिलेगा। जो आईफोन या फिर जो एप्पल डिवाइस में देखने को मिलता था आपको सेम टू सेम यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप फिलहाल यहाँ पे देख सकते हो। लेकिन Realme UI 4.0 का जो लॉक स्क्रीन है आपको जो पुराना वाला है वही आपको देखने को मिल जाएगा, पुराना पैटर्न है। लेकिन Realme UI 5.0 में आपको कुछ अट्रैक्टिव जरूर देखने को मिल जाएगा। लॉक स्क्रीन में आपको दोनों डिवाइस के अंदर, दोनों UI के अंदर आपको डिफरेंस जरूर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं नोटिफिकेशन पैनल की तरफ। Realme UI 5.0 और Realme UI 4.0 के अंदर नोटिफिकेशन पैनल में क्या कुछ चेंज देखने को मिलता है वो भी साइड बाय साइड देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए ये रहा Realme UI 5.0 का नोटिफिकेशन पैनल, ये रहा Realme UI 4.0 का नोटिफिकेशन पैनल। आप दोनों साइड बाय साइड देख सकते हो, उतना ज़्यादा इसमें डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, लेकिन कुछ कुछ माइनर आपको चेंज जरूर देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो जो आइकॉन है, छोटा छोटा जो आइकॉन में आपको चेंज देखने को मिलेगा दोनों डिवाइस का ऊपर की तरफ आप देख सकते हो। यहाँ पे देखिए जो टुडे डाटा यूजेस, यहाँ पे भी आपको छोटा चेंज देखने को मिल जाएगा आइकॉन में। उसके साथ साथ जो ऑटो रोटेशन का साइन है यहाँ पे भी आपको चेंज देखने को मिल जाएगा। जो उसके अलावा दोस्तों एक new features भी ऐड किया जा रहा है Realme UI 5.0 में। आप यहाँ पे देख सकते हो Realme UI 5.0 में लिंक टू विंडो का एक फीचर्स फाइनली ऐड किया जा रहा है Realme UI 5.0 update के बाद। आप ऊपर में यहाँ पे देख सकते हो लिंक टू विंडो का फीचर्स यहाँ पे आ चुका है, लेकिन Realme UI 4.0 में ऐसे कोई फीचर्स यहाँ पे नहीं आया है। उसके साथ साथ यहाँ पे देख लीजिए सिक्योरिटी प्रोटेक्शन है या फिर प्राइवेसी चेकिंग का भी एक ऑप्शन आ चुका है Realme UI 5.0 में, लेकिन Realme UI 4.0 में ऐसे कोई फीचर्स नहीं है। तो नोटिफिकेशन पैनल में आपको कुछ ऐसे ही छोटा-छोटा चेंज देखने को मिल जाएगा इन दोनों डिवाइस के अंदर।
दोस्तों नेक्स्ट जो चेंज देखने को मिलेगा realme UI 5.0 और realme UI 4.0 के अंदर वो है स्मार्ट साइड बार में। आप यहाँ पे देख सकते हो दोनों डिवाइस का जो स्मार्ट साइड बार है इसका लुक और इंटरफेस सेम टू सेम देखने को मिलेगा। लेकिन ऊपर में देख लीजिए realme UI 5.0 में आपको फाइल डॉक और रिसेंट फाइल का जैसे कुछ बेहतरीन ऑप्शन दिया जा रहा है, लेकिन realme UI 4.0 में आपसे कुछ new features नहीं आया है। और जो फाइल डॉक और जो रिसेंट फाइल का जो ऑप्शन है ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल फीचर्स है। अगर आप स्टूडेंट हो या फिर आप ऑफिस में काम करते हो तो आपके लिए ये फीचर्स बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। आप किसी भी टेक्स्ट, किसी भी इमेज को फाइल डॉक में आप सेव करके रख सकते हो। उसके अलावा आप रिसेंट फाइल में भी चेक कर सकते हो आपने रिसेंट में क्या कुछ एक्टिविटी किया है। तो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल फीचर्स है जो आपको realme UI 5.0 के साथ न्यूली ऐड किया जा रहा है। लेकिन realme UI 4.0 में ऐसे कोई फीचर्स देखने को नहीं मिलता है स्मार्ट साइड बार में। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट फीचर्स की तरफ। दोस्तों realme UI 5.0 और realme UI 4.0 दोनों UI के अंदर जो नेक्स्ट आपको चेंज देखने को मिलेगा वो है कैमरा सेक्शन में। दोस्तों फिलहाल मैं यहाँ पे कैमरा एप्लीकेशन को ओपन किया, दोनों डिवाइस का जो कैमरा का इंटरफेस है वो आपको सेम टू सेम देखने को मिल जाएगा। ऊपर में भी आप देख लीजिए सेम टू सेम देखने को मिल जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको दोनों डिवाइस में थ्री डॉट का ऊपर में ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जस्ट मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको चेंज देखने को मिल जाएगा। Realme UI 5.0 का जो इंटरफेस है आपको कुछ अलग और नया जरूर देखने को मिल जाएगा। कैमरे का सेटिंग का इंटरफेस Realme UI 4.0 में आपको एच डी जो पुराना वाला है वही आपको देखने को मिल जाएगा। तो सेटिंग में आपको दोनों डिवाइस में चेंज देखने को मिल जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं मेन सेटिंग की तरफ। आप यहाँ पे देख सकते हो दोनों डिवाइस का जो मेन सेटिंग है यहाँ पे आपको कुछ भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा, कुछ भी new features नहीं आया। ऊपर में देखिए आपको वाटर मार्क, उसके बाद जो जो फीचर्स realme UI 4.0 में है सेम टू सेम आपको realme UI 5.0 में भी देखने को मिल जाएगा। दोस्तों उसके अलावा कैमरा मेन सेटिंग में भी आपको चेंज देखने को मिल जाएगा। Realme UI 4.0 में ऊपर में देखिए आपको AI का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, लेकिन realme UI 5.0 में जो AI का ऑप्शन है वो यहाँ पे रिमूव किया जा रहा है। तो कैमरा इंटरफेस और सेटिंग में आपको बहुत ज़्यादा चेंज देखने को मिल जाएगा realme UI 5.0 और realme UI 4.0 के अंदर। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट चेंज की तरफ। दोस्तों नेक्स्ट जो चेंज देखने को मिलेगा इन दोनों डिवाइस के अंदर वो है मेन सेटिंग में। आप यहाँ पे देख लीजिए मैं दोनों डिवाइस का मेन सेटिंग को ओपन किया। ये मेन सेटिंग का जो इंटरफेस है आपको लगभग सिमिलर देखने को मिलता है दोनों डिवाइस में। ऊपर में वाईफाई, फिर आपको mobile network, Bluetooth, wallpaper and style, फिर यहाँ पे देखिए home screen, lock screen, display, sound, vibration, notification. यहाँ पे आपको कुछ भी चेंज नहीं किया जा रहा है उतना ज्यादा, लेकिन आपको चेंज देखने को मिलेगा इसका आइकॉन में, उसका कुछ नाम में भी यहाँ पे चेंज किया जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखिए security and privacy, Realme UI 5.0 में सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का जो सेक्शन है यहाँ पे एक ही सेक्शन किया जा रहा है। Realme UI 4.0 में दोनों आपको अलग अलग सेक्शन देखने को मिलता था। देखिए पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का एक अलग सेक्शन मिलता था, फिर उसका ही नीचे आपको प्राइवेसी का एक ऑप्शन देखने को मिलता था Realme UI 4.0 में। लेकिन Realme UI 5.0 में जो प्राइवेसी है वो सिक्योरिटी के साथ ही यहाँ पे ऐड किया जा रहा है। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको कुछ आइकॉन में भी चेंज देखने को मिल जाएगा। जैसे कि देखिए दोस्तों जो बैटरी का आइकॉन है यहाँ पे चेंज किया जा रहा है। देखिए बैटरी का आइकॉन यहाँ पे भी देख लीजिए, बैटरी का आइकॉन में आपको चेंज देखने को मिल जाएगा।
उसके साथ साथ सिक्योरिटी का आइकॉन में भी आपको चेंज देखने को मिल जाएगा। देखिए सिक्योरिटी आइकॉन में भी यहाँ पे चेंज देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ नीचे में भी आपको और भी बहुत सारे आइकॉन में चेंज देखने को मिल जाएगा। जो स्पेशल फीचर्स है उसका भी आइकॉन में चेंज किया जा रहा है। Realme UI 4.0 में थोड़ा सा छोटा साइज देखने को मिलता था, लेकिन Realme UI 5.0 में जो आइकॉन है थोड़ा सा आपको बड़ा साइज देखने को मिल रहा है। दोस्तों उसके साथ साथ जो वॉलपेपर एंड लॉक स्क्रीन है इसका भी यहाँ पे आइकॉन चेंज किया जा रहा है। वॉलपेपर स्टाइल का भी आइकॉन यहाँ पे चेंज किया जा रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। दोस्तों नेक्स्ट जो चेंज देखने को मिलेगा वो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले या फिर एओडी सेक्शन में। तो सिंपली यहाँ पे चलते हैं वॉलपेपर एंड स्टाइल सेक्शन में। देखिए दोस्तों ये रहा Realme UI 5.0, ये रहा Realme UI 4.0। दोनों के अंदर में यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर क्लिक किया, नीचे की तरफ स्वाइप किया, आप यहाँ पे देख सकते हो Realme UI 5.0 के अंदर आपको एक न्यू एओडी का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा जो है कार्बन फुटप्रिंट का। लेकिन Realme UI 4.0 में आपको ऐसे कोई एओडी देखने को नहीं मिलता है। तो एओडी आपको एक नया वाला देखने को मिल जाएगा Realme UI 5.0 और इसमें आपको बहुत सारे कस्टमाइज का ऑप्शन दिया जा रहा है। इसके अलावा एओडी में और कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। जो पहले Realme UI 4.0 में मिलता था same to same Realme UI 5.0 में भी सेम टू सेम एओडी है। कुछ आपको एक न्यू एओडी देखने को जरूर मिल जाएगा। नेक्स्ट और भी कुछ चेंज देख लेते हैं जो आपको देखने को मिलेगा गैलरी एप्लीकेशन में। आप मैं यहाँ पे फिलहाल देख लीजिए, मैं गैलरी एप्लीकेशन को ओपन किया। Realme UI 5.0 में गैलरी एप्लीकेशन में ईयर, मंथ, डे और ऑल का न्यू न्यू सेक्शन यहाँ पे ऐड किया जा रहा है। लेकिन Realme UI 4.0 में ऐसे कोई सेक्शन में डिवाइड नहीं हुआ है गैलरी एप्लीकेशन। तो ये आपको कुछ new features जरूर देखने को मिल जाएगा Realme UI 5.0 update के बाद। आप ईयरली जितने सारे फोटो है आपका डिवाइस में वो देख सकते हो, मंथ के साथ आप देख सकते हो, डे के साथ देख सकते हो और ऑल का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा। लेकिन Realme UI 4.0 में गैलरी एप्लीकेशन में ऐसे कोई फीचर्स देखने को नहीं मिला है। दोस्तों उसके साथ साथ और भी कुछ फीचर्स आया है गैलरी एप्लीकेशन में, जैसे कि यहाँ पे देख लीजिए, मैं कुछ यहाँ पे फोटो को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद नीचे में देखिए आपको क्रिएट का भी एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। मैं भी और भी कुछ फोटो को यहाँ पे सिलेक्ट किया Realme UI 4.0 में। Realme UI 5.0 में देखिए एक new features आया है, यहाँ पे देखिए क्रिएट का ऑप्शन आ चुका है, लेकिन Realme UI 4.0 में ऐसे कोई फीचर्स नहीं आया है। तो क्रिएट ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको GIF का ऑप्शन भी मिल जाएगा Realme UI 5.0 में, लेकिन Realme UI 4.0 में ऐसे कोई फीचर्स नहीं आया है गैलरी एप्लीकेशन में। दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे चलते हैं फाइल मैनेजर एप्लीकेशन की तरफ। फाइल मैनेजर एप्लीकेशन में भी आपको बहुत ज्यादा चेंज देखने को मिलेगा दोनों डिवाइस के यूआई के अंदर। देखिए मैं फिलहाल यहाँ पर फाइल मैनेजर को ओपन किया, आप यहाँ पे देख सकते हो दोनों डिवाइस का फाइल मैनेजर में आपको बहुत ज्यादा चेंज देखने को मिल जाएगा। ऊपर में देखिए तो डिवाइस स्टोरेज या फिर क्लाउड ड्राइव का ऑप्शन है। Realme UI 4.0 में आपको थोड़ा सा ब्लू कलर का देखने को मिलता था, लेकिन Realme UI 5.0 के अंदर थोड़ा सा व्हाइट कलर हो चुका है, लाइट हो चुका है। उसके अलावा आइकॉन में भी आपको चेंज देखने को मिल जाएगा। देखिए जो डॉक्यूमेंट्स या पर जो ऐप्स या फिर जो वीडियो का आइकॉन है यहाँ पे भी आपको चेंज देखने को मिल जाएगा।
नीचे में देखिए आपको रिसेंट फाइल और प्राइवेट सेव का जो आइकॉन है यहाँ पे भी आपको चेंज देखने को मिल जाएगा। फाइल मैनेजर एप्लीकेशन में भी आपको Realme UI 4.0, Realme UI 5.0 दोनों के अंदर आपको डिफरेंस जरूर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों Realme UI 5.0 update के साथ Realme का जो मिनी कैप्सूल का जो फीचर्स है वो ऐड किया जा रहा है, बहुत सारे डिवाइस में आ चुका है Realme UI 5.0 के अंदर, लेकिन Realme UI 4.0 में ऐसे कोई फीचर्स देखने को नहीं मिलता है। फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए, मैं भी इसको टेस्ट कर लेता हूँ। तो सिंपली जो रिकॉर्डर एप्लीकेशन है मैं दोनों डिवाइस के अंदर ओपन किया, ओपन करने के बाद जस्ट मैं इसको प्ले किया। प्ले करने के बाद जैसे मैं यहाँ पे मिनिमाइज किया, आप यहाँ पे देख सकते हो Realme UI 5.0 के अंदर ऊपर में आपको छोटा सा एक डॉट आ चुका है जिसको Realme ने मिनी कैप्सूल नेम दिया है। सिंपली मैं इसको लॉन्ग प्रेस किया, आप यहाँ पे देख सकते हो मिनी कैप्सूल के जैसे ऊपर में आ रहा है। लेकिन Realme UI 4.0 में ये फीचर्स नहीं है, ये आप एक कैप्सूल का जैसे नहीं आता है। तो ये फीचर्स आपको Realme UI 5.0 में न्यूली देखने को मिल जाएगा, लेकिन Realme UI 4.0 में ये फीचर्स देखने को नहीं मिलता है।
दोस्तों
उसके साथ साथ कुछ कुछ features Realme UI 5.0 update के बाद रिमूव किया जा रहा है, जैसे कि YouTube बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग फीचर्स। यहाँ पे देख लीजिए, ये रहा Realme UI 5.0, ये रहा Realme UI 4.0। Realme UI 4.0 में YouTube बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग का फीचर्स देखने को मिलता था, लेकिन Realme UI 5.0 update के बाद ये फीचर्स को रिमूव किया जा रहा है, ऑफिशियली रिमूव किया जा रहा है। फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए, मैं YouTube दोनों डिवाइस में ओपन किया। ओपन करने के बाद मैं जैसे ही स्मार्ट साइड बार को इनेबल किया, आप यहाँ पे देख सकते हो Realme UI 4.0 के अंदर बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग का एक फीचर्स देखने को मिलता है। बिल्कुल ऊपर में आप यहाँ पे देख सकते हो बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग का फीचर्स आ रहा है स्मार्ट साइड बार से, लेकिन Realme UI 5.0 में देखिए बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग का जो फीचर्स है वो यहाँ पे रिमूव हो चुका है, वो आपको आपसे देखने को नहीं मिलेगा। तो ये फीचर्स कुछ रिमूव किया जा रहा है Realme UI 4.0 और Realme UI 5.0 के अंदर। तो दोस्तों ये रहा Realme UI 4.0 और Realme UI 5.0 के अंदर बहुत सारे डिफरेंस, बहुत सारे आपको चेंजेस। तो आपको कौन सा यूआई पसंद है, Realme UI 4.0 या फिर Realme UI 5.0? आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना आपके पास Realme का कौन सा डिवाइस है, आपका डिवाइस में Realme UI 5.0 का अपडेट रिसीव हुआ या फिर नहीं, वो भी आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। आपका कमेंट मेरे लिए बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल है। दोस्तों उसके साथ साथ आप चैनल को भी मस्ट भी सब्सक्राइब कर लो, बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाला है Realme UI 5.0 update के रिगार्डिंग। तो जाओ यार फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आप नीचे कमेंट बॉक्स से कमेंट करके बताओ आपके पास कौन सा डिवाइस है Realme का। तो यार मिलते हो रखना इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक टाटा गुड बाय, जय हिंद।